मैं सबसे छोटी हूँ। यह एक कविता जो कि एक बाल गीत के रूप में है, आपकी पुस्तक का तेरहवां अध्याय है। यह जो कविता है, यह सुमित्रा नंदन पंत जी द्वारा लिखी गई है। इस कविता में एक बच्ची अपनी माँ की सबसे छोटी संतान बनने की लालसा करती है, यानी कि वह चाहती है कि वह छोटी ही रहे ताकि लंबे समय तक वो अपनी माँ का प्यार पा सके। उसकी गोद में वह सोना चाहती है, उसका आंचल पकड़कर हमेशा उसके साथ रहना चाहती है, क्योंकि उसके मन में डर है कि जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो मेरे से मेरी माँ का जो प्यार है वो छूट जाएगा। तो आइए इस कविता को हम पढ़ते हैं। मैं सबसे छोटी हूँ, तेरी गोद में सोऊं, तेरा आंचल पकड़ पकड़ कर फिरूं सदा माँ तेरे साथ, कभी ना छोड़ूं तेरा हाथ। बड़ा बनाकर पहले हमको तू पीछे छलती है मात, हाथ पकड़ फिर सदा हमारे साथ नहीं फिरती दिन रात। इस पंक्ति में एक छोटी बच्ची अपनी माँ की सबसे छोटी संतान बनना चाहती है ताकि वह माँ की गोद में सो सके और माँ के आंचल पकड़ के उसके साथ घूमे। वह अपनी माँ के साथ छोड़ना नहीं चाहती। बच्ची के मन में यह डर है कि माँ उसे बड़ा बनाकर उससे छल करेगी, बड़े हो जाने पर माँ उसका हाथ नहीं पकड़ेगी, साथ में नहीं खिलाएगी, इसलिए वह हमेशा छोटी बनकर उनके साथ रहना चाहती है ताकि माँ का साथ कभी ना छूटे। अपने कर से खिला धुला मुख, धूल पहुँच सज्जित कर गात, थमा खिलौने नहीं सुनाती हमें सुखद परियों की बात। ऐसी बड़ी न होऊं मैं, तेरा स्नेह न खोऊं मैं, तेरे आंचल की छाया में छिपी रहूं निष्पर निर्भय, कहूँ दिखा के दे चंद्रोदय। इसमें बच्ची कह रही है कि उसे माँ के साथ एक लंबे समय तक मिल जाए, इसलिए वह छोटे रूप में ही रहना चाहती है, यानी कि माँ का छोटा बच्चा बनकर ही रहना चाहती है, क्योंकि उसे डर है कि बड़े होने पर उसकी जो माँ है खिला तैयार करके हाथ में खिलौना देकर अलग कर देगी। वह उसे ना तो परियों की कहानी सुनाएगी और ना उसकी गोद में सुलाएगी। वह बड़ी होकर माँ का प्यार खोना नहीं चाहती। वह माँ की आंचल रूपी छाया में रहकर अपने को पूरी तरह सुरक्षित महसूस करना चाहती है। वह सदा सदैव चाहती है कि माँ की आंचल में ही वह खेलती रहे और माँ से इस चंद्र उदय दिखने, दिखाने की ज़िद करें। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये सारी कविता है जो इसमें एक छोटी सी बच्ची की कहानी है, जिसमें वह अपनी माँ के सबसे छोटी संतान बनने की कामना करती हुई दिखाई दे रही है। धन्यवाद।